नमस्कार, आप सुन रहे हैं the Bollywood radio और मैं हूं आपके साथ अनूप आकाश वर्मा। दोस्तों, ये किस्सा राज कुमार और राज कपूर का है। बॉलीवुड के प्रिंस कहे जाने वाले राज कुमार के तेवर से शायद ही कोई बच पाया होगा। यहां तक कि राज कपूर भी एक बार राज कुमार के बड़बोलेपन के शिकार हो गए थे। असल में राज कपूर एक फिल्म बना रहे थे और उस फिल्म में उन्होंने राज कुमार को लेने का फैसला किया था, लेकिन हुआ कुछ और ही। राज कपूर की फिल्म तो बनी, लेकिन राज कुमार के बगैर। राज कुमार भी कम नहीं थे। फिल्म बनने के बाद राज कपूर को फिल्म मेकिंग सीखने की सलाह दे डाली। पूरा मसला आपको सुनाते हैं, किस्सा आखिर है क्या। राज कुमार और राज कपूर कभी अच्छे दोस्त थे और दोनों एक दूसरे की कद्र भी करते थे, लेकिन राज कुमार के बड़बोलेपन और तेवर को देखकर एक बार राज कपूर उनसे नाराज हो गए। असल में राज कपूर अपना ड्रीम प्रोजेक्ट मेरा नाम जोकर बना रहे थे और इस रोल के लिए उन्हें सटीक किरदार चाहिए था। ये रोल था जादूगर का। राज कपूर ने इस रोल के लिए कई सितारों से बात की, लेकिन अंत में उन्होंने इसके लिए राज कुमार को ही इस रोल के लिए फाइनल किया और उन्हें ये रोल ऑफर कर दिया। इस फिल्म में पहले से मनोज कुमार, धर्मेंद्र, सिमी ग्रेवाल सिलेक्ट हो चुके थे। राज कपूर इस फिल्म में राज कुमार को उन्होंने सर्कस का जादूगर वो बनाना चाहते थे, लेकिन इस फिल्म के लिए राज कुमार ने साफ मना कर दिया था। राज कुमार ने राज कपूर से कहा था कि यदि वो फिल्म में उन्हें लेना चाहते हैं तो अपने बराबर का कोई रोल दें या फिर क्रिएट करें। राज कपूर को राज कुमार का फिल्म मना करना खल गया और वो उनसे खासा नाराज हुए। राज कपूर का ये गुस्सा प्रेम चोपड़ा की शादी में निकला था। राज कपूर और राज कुमार दोनों साथ में शराब पी रहे थे और अचानक ही नशे में राज कपूर ने राज कुमार की बेइज्जती करनी शुरू कर दी। फिर दोनों ही सितारे इस पार्टी में जमकर एक दूसरे पर कीचड़ उछालने लगे। कुछ दिन बाद जब मेरा नाम जोकर शुरुआत में पिट गई तो राज कुमार ने अपना तेवर राज कपूर को दिखा दिया। राज कुमार ने चुटकी लेते हुए राज कपूर को कहा कि राज को फिल्म मेकिंग का कोर्स कर लेना चाहिए। इस प्रकरण के बाद दोनों ही सितारे कभी एक दूसरे के साथ न फिल्म की न दोनों ने कभी बात की। सुनते रहिए the Bollywood radio, सुनता है सारा इंडिया।